तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं इंकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी हर किसी को वॉइस किलियर है विज्वल ओके है फटा फट से बता दीजिए हम फिर स्टार्ट करें इंकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी काफी बच्चे new joining है तो सर जितने बच्चे new joining है मैं उनसे एक ही बात कहूंगा ये chapter आप start कर सकते हो आपको कोई दिक्कत नहीं होगा लेकिन वो पहले basic concept को clear कर ले बाकि इस chapter में जो बच्चा नया है बिल्कुल समझ में आएगा ऐसा कुछ नहीं है कि बिल्कुल different रहने वाला है बिल्कुल different रहने वाला है अभी कुछ बच्चों का hand raise का आ रहा है तो hand raise देखो अभी तो मैंने start नहीं किया है जैसे ही रहेगा मैं फिर hand raise का सभी बच्चों का सवाल का जवाब भी लूँगा अभी मैं पहले concept कर वाउँगा concept पे पूरा concentrate कोई किताब नहीं चाहिए कोई noting नहीं चाहिए सर्फ concentrate करना है sir chapter क्या है sir chapter है और chapter का नाम आपका heads of income का एक part है major chapter सवाल exam के अंदर ये 10 number का exam में question पूछा जाता है अकसर 10 number का exam में question पूछा जाता है कुछ बच्चों का hand raise का option आ रहा है तो 10 number का अभी किसी के chat का जबाब अभी फिलाल नहीं लूगा पहले chapter स्टार्ट कर लेते हैं फिर लेगे चलिए देखिए income from house property साधारन सा देखो बड़ा छोटा सा है section 22 से लेके section 27 तक इसके अंदर हमें पढ़ने है जिसमें से important जो है हमें पढ़ना यह हमारे paper में 10 number का आएगा जो majorly section इसके अंदर हमें cover करना है वो करना है section number 23 और section number 24 इस दो section पर ही पूरा chapter टिका हुआ है इसके अलाबा जो section आपको दिख रहे है जैसे कि 22 definition का है 23 तो हम करेंगे detail में 24 भी करेंगे 25 nominal सा section है 26 nominal 27 आज cover हो जाएगा यानि सर हम आज 2 section cover कर लेंगे और शायद ज़्यादा भी कर पाएं चीक है तो सबसे पहला point है house property सर house property अब नाम पहले देख लेते है house का मतलब क्या है पहले तो ये समझे एक तो ये हमारे पास एक जमीन है एक जमीन है और इस जमीन के चारो साइड मैंने क्या करा आपने देखा होगा जमीन के साइड में क्या करते है हम नॉर्माली border डाल देते है जिसको बोलते हैं कि हमने border डाल दिया है जब कभी नई जमीन खरीते हैं तो चारो साइड मैंने बनाना घर ही है हमें, लेकिन हमने क्या करा, इसके चारो साइड में बॉर्डर, जिसे बोलते हैं कि हम बाउंडरी डाल देते हैं, क्या बताइए, ये हमारा हाउस है या फिर नहीं है, सिंपल सी बात बताइए, क्या ये हाउस के अंदर कवर होगा या नहीं होगा कवर, तो बाउंडरी भी नहीं डाला, मैंने इंफेक्ट हो, जब बाउंडरी वाला घर कवर नहीं हो रहा, तो ये कहां से कवर हो जाएगा, एक हमने क्या करा, पूरे वाल वगएरा सब चीज़े डाल दिये, बस च्छत डालना अभी डला नहीं है, च्छत नहीं डला भी, उपर होता है, जब complete बन जाए, तो सर इस chapter में house का सबसे पहले मतलब समझ लिया, अब बात करेंगे सर, इस chapter के अंदर क्या पढ़ेंगे, इस घर को अगर आपने rent पे दिया, इस घर को अगर आपने rent पे दे दिया, तो उस rental income पे, उस rent वाले income पे, किस परकार से, कैसे tax का implementation होगा, किस तरीके से text लगाया जाएगा, ये सारी बाते हम इस chapter के अंदर सीखने वाले हैं, हम घर का meaning भी नहीं, इस जो घर से rental income होगा, उस rental income को कैसे करेंगे, सर, rent यहां से भी आ सकता है, देखिए, आपने boundary दिया, क्या वहां से rent आ सकता है, जी हाँ, rent आ सकता है, आपने किसी को मान लो, कुछ time के लिए दे दिया, किसी को बोल दिया, कि भाई, आपके जो भी animals है, काई वगरा है, यहां पे आप रख सकते हैं, मैंने boundary दे दिया, 500 रुपे महिना दे देना, तो rent तो ले रहा है, लेकिन ये rental income house property का part नहीं है, क्योंकि house ही नहीं है, सेम ऐसे आपने boundary दे रही है, यह खाली जमीन है, वहाँ पे आपने rent वहाँ से receive कर रहे है, तो वो भी नहीं, rent किस से आना चाहिए, घर से आना चाहिए, तभी यहाँ पे कामियाब होगा, अब कुछ एक example साथ के साथ देखते जाईएगा, और समझते जाईएगा, एक मैं कुछ example ले रहा हूँ, जो की exception cases है, मान लीजिए, यह घर है, यह घर है, इस घर से rent लिया, और यह घर जो है ना, Mr. X का है, सर Mr. X इस घर का कौन है, ओनर है, और Mr. X ने इस से rent रिसीव किया, Mr. Y से, तो अब जो Mr. X के पास यह rent आ रहा है, पचास हजार रुपए का, for example, क्या यह house property के income मानेंगे, तो जबाब yes सर, यह house property की income है, क्योंकि घर से income रिसीव किया जा रहा है, किसके hand में chargeability, taxable किसके हाथ में होगा सर, इसके हाथ में होगा, tax कौन देगा, Mr. Y देगा या फिर X देगा, Mr. X देगा, क्योंकि ओनर जिसके पास rent आ रहा है, वो, second example देखिए, यह घर है, और इस house की बात करें, Mr. X है, यह सर इस घर का honor है, इसने rent पे दे दिया, सर किसको इसने rent पे दे दिया, Mr. Y को, और सर कितने पे दिया, पांच हजार रुपे महिने के किराये पे, अब Y ने क्या करा, इस घर को किराये पे दे दिया, Mr. Z को, Mr. Z को दे दिया, अब देखो rental की बात कर रहे हैं, rental income घर से आना, देखो जो Z पे कर रहा है, इसको rent paid कर रहा है, माल लेते हैं, छे हजार रुपे, और जो Y है, वो rent paid कर रहा है, X को, पांच हजार रुपे, अब पहले बताना, क्या Y rent receive कर रहा है, या नहीं कर रहा है, क्या इसके income पे house property का tax लगना चाहिए, या नहीं लगना चाहिए, अब इसने rent receive किया है, अब बताईए, इसके income पे tax लगेगा, या फिर नहीं लगेगा, नहीं लगेगा, सर क्यों नहीं लगेगा, अब ही देखते हैं, और क्या बताईए, ओनर के hand पे taxable होगा, तो जवाब होगा, तो law कहता है सर, rental income नहीं आना, आपको उस मकान का मालिक भी होना जरूरी है, अगर आप उस मकान के मालिक नहीं हो, तो उसके उपर house property के under head में taxable ना लेके, हम कहीं और आपके taxable करेंगे, सर कुछ बच्चे पूछ रहे होंगे कि ऐसा possible है, बहुत possible है, इसको बोलते है, subletting, इस concept को बोला जाता है, subletting, एक बार let out कर दिया, उसके बाद फिर further कर दिया, उसे बोला जाता है, sublet out, मैं खुद ही बता हूँ, मैंने rent पे ले रखा है, H block, H block वा है, वो rent पे, तो वो मुझे rent देता है, तो उस case में मैं house property taxable नहीं दूँगा, वो other source के अंदर taxable हो जाएगा, तो यानि सर चलो दो बाते समझ में आती है, चप्टर में, कि number one, number one आपका घर होना चाहिए, number two, यहाँ पे rent होना चाहिए, number three, यहाँ पे honor होना चाहिए, अगर यह तीनों बाते इस law के अंदर अगर exist करता है, तब तो भाई यह आपका house property income माना जाएगा, अगर तीनों में से कुछ भी missing है, तो house property income नहीं माना जाएगा, simple सी बात है, चलिए सर, हम एक बार इसके definition को देख लेते हैं, फिर definition के बाद फिर हम आगे देखेंगे, या फिर पहले मैं honor के उपर थोड़ा सा discuss करना चाहूँगा, honor, sir, honor क्या है, देखिए, जो honor है, इसको देना, अगर इसके पास घर है, अगर इस honor के पास घर है, और इस घर से rent आता है इसके पास, और rent आता है, मान लेते हैं कि एक लाख रुपे महिने का, एक लाख रुपे महिने का क्या आता है, इसके पास rent आता है, और ये job भी करता है, sir, ये क्या करता है जॉब भी करता है मेरे सवाल का सीधा सीधा जवाब पहले देख लिजए जॉब करता है वहां से इसकी सेलरी है 4,50,000 रुपे की इसकी सेलरी कितनी है 4,50,000 रुपे का और income rent से कितना रहा है 1,00,000 रुपे का इसका tax liability निकालते हैं हम tax liability निकालते हैं इसका टेक्स निकालते हैं पहले तो निकालते है income from income from salary income from salary, salary से income साड़े चार लाग का है और सर रेंट से income जो है rent से income यानि house property से सर इंकम एक लाख रुपे, सर इसका total income जो बन जाता है वो बन जाता है पाँच लाख सर टेक्स liability निकालने के लिए up to 250 nil next 250 slab rate कुछ बच्चे नए होंगे उनको पता नी चलेगा तो पाँच लाख से उपर हमें tax भरना पड़ता है ये मैं बताना चाहता हूँ इस पे 5% यानी 12,500 रुपे balance पे balance पचास अजार पे 20% that is यानी सर इसे 22,500 जैसे ही ये 22,500 इसे सालाना देना पड़ता है ना किसी वेक्ति को सरकार को tax तो इस वेक्ति को कहीं ना कहीं tension होगा और ये अपना धिमाग चलाना start कर देगा ये सोचेगा दिमाग क्या चलाएगा यार मेरा rental income है और rental income मेरी income इसलिए माना जा रहा है क्योंकि मैं इस घर का honor क्योंकि तीन condition होना जरूरी है घर भी होना चाहिए है honor भी होना चाहिए और rent भी इसने कहा कि क्यों ना इससे बचा जाए अगर ये अपने इस income को split कर दे इस income को split तोड़ दे अब देखो घर के अंदर है परिबार के अंदर property वगरा किसी को भी दे दे कोई फरक थोड़ी पड़ता है इसने क्या करा अपनी wife के नाम पे घर को कर दिया अगर ये चलाकी कर जाए इसने क्या करा अपनी wife के नाम पे कर दिया तो जब next हम tax निकालेंगे अगर ये घर इसके wife के नाम पे हो जाए तो सर ये वाली जो income है ये x की नहीं होके किसकी हो जाएगी तो wife जब अपना tax liability सरकार को भरने जाएगी तो इसकी total income क्या हैगी बताओ एक लाख रुपे सिर्फ अगर एक लाख रुपे क्या इसकी wife tax भरने वाली है उस पे नहीं है और उसके जो husband जो Mr. X है इसका taxable income क्या होगा साड़े चार लाख साड़े चार लाख रुपे तक क्या हो जाता 87A लेके रिबेट होके 0 दोनों बच गए तो क्या ये ऐसा दिमाग लगा सकता है नहीं लगा सकता है तो जब इस तरीके की दिक्कते आई ना तो यहां पर बोला गया भाईया ओनर का मतलब एक तो रियल ओनर होगा और एक होगा deemed honor deemed honor का मतलब जो आपकी चलाकी है ना वो सारी चलाकी बंद कर दी जाएगी मतलब आपने सरिफ और सरिफ apparently दिख रहा है कि ये जो है घर अपनी wife को दिया है सिर्फ text चोरी है इसका purpose तो ऐसे मैं honor मान किसको लिया जाएगा text को मान लिया जाएगा मतलब तुम honor नहीं हो लेकिन income tax बोला तुम मानो या ना मानो हम मान रहे हैं तुम honor हो और उसके हिसाब से तुम्हें text देना होगा तो honor के भी दो category हो गया एक तो real honor जो की paper मेरे नाम पे है एक मैं honor नहीं रहूँगा मैं text चोरी करने के text बचाने के चकर में मैं कुछ ऐसी activity करूँगा जिससे मैं honor तो नहीं रहूँगा लेकिन income tax वाले मुझे जबरदस्ती honor बना देंगे that is a deemed honor जो की section 27 में बताया गया है समझे बात आप तो यानि कुछ चीज़ है अब एक बाद definition समझ में आ रहा है थोड़ा बहुत आपको अब definition देख लेते हैं क्या कहता है sir definition chargeability की बात करते है sir chargeability की बात अगर करे तो क्या कहता है section हमारा chargeability के बारे में देखो आपको हर chapter के अंदर chargeability का एक section जरूर होता है जैसे इसमें section 22 है exam के अंदर पूछा नहीं जाता ये section लेकिन पता होना जरूरी है इसी section पर पूरा chapter depend करेगा कहता है कि the annual value of the property sir सबसे पहले annual value को मैं short form में लिख देता हूँ nab कहता है annual value sir किसके उपर आप लोगे तो बोला गया annual value पे लेंगे तो sir annual value कैसे पता चलेगा इसके लिए section 23 पढ़ना पड़ेगा annual value कैसे पता चलेगा आपको section 23 में annual value of property consisting of any building कोई भी building और कोई भी land consisting मतलब जुड़ा हुआ upper tent there to कहने का मतलब है कोई भी building या building से जुड़ा हुआ land upper tent there to इस शब्द का मतलब क्या है upper tent there to कई बार ऐसा होता है sir यह आपका घर है इसके साथ में आपका पूरा garden है और मान लो यह जो आपका घर है इसका rent आपने decide किया है 50,000 महिने का इसका rent decide किया है आपने 50,000 रुपे महिने का सर अब 50,000 रुपे महिने का अगर आपने decide किया है तो 50,000 रुपे including that land जो की आपका garden का area है है ना तो अब आपका मैं अगर simply बोलू के भाईया इसका किराया 20,000 होनता है या 40,000 बनता है इसका किराया 10,000 बनता है अगर मैं simple एक justify करूँ कि अगर ground नहीं होता तो 10,000 क्योंकि मैं rented पे लेने गया मैंने लिए भाईया किराया कितना है 50,000 मैं महिनगा है बोड़ा भाईसा 50,000 आपको पार्क वार्क मिल रहे है देखो पार्किंग है पार्क है इन सब फैसलेटी के तो पैसे है इसको बोला जाता है तो उस हिस्से को भी मान लिया जाएगा और उसका भी आपका हाउस प्रॉपर्टी में ही taxable किया जाएगा तो सर सवाल यही कर रहा है यहां पर कहता है कि consisting building और अपर्टेंट देर टू of which SSC SSC का मतलब क्या होता है सर SSC का मतलब होता है जो हमारा tax payer होता है जिसको tax देना है आम नागरी कुसे SSC बोलते है अगर SSC honor हुआ तब ही वो देगा house property के under tax chargeability का मतलब किस पे tax लगेगा एक तो annual value पे लगेगा net annual value पे लगेगा किस पे लगेगा सर the annual value of property यानि net annual value पे tax लगेगा और साथ के साथ घर होना चाहिए घर से जुड़ा हुआ कोई जमीन है उसके उपर भी हम tax लगा देंगे और आपको honor होना जरूरी है says subject to income tax under the head of income from house property यानि सर ये condition complete होना जरूरी है honor के बारे में जादा जानने के लिए section 27 पढ़ना पढ़ेगा हमें ठीक है ना honor के बारे में जादा जानने के लिए section 27 पढ़ना पढ़ेगा after the claiming deduction section 24 कहता है tax आप तभी देना हम कुछ आपको benefits देंगे जैसे house property का income आपका 1 लाग है government कहता है 24A में आपको 30% का हम deduction दे रहें that is 30,000 तो आपका बचासर 70,000 तो 70,000 पर tax दीजिए तो after deduction 24 के अंदर दो section 24A और 24B आगे कहता है providing such property और any portion of such property not used by SSC for the purpose of any business अगर आप business के लिए use कर रहे हो इस property को तो वो income from house property के under taxable नहीं होगा यानि आपने rental देखो आप नहीं कर सकते business purpose के लिए आपने किसी और को किराये पे दे दिया वो business purpose के लिए कर ले तो होगा house property rental ठीक है ना आप नहीं कर सकते बस for the purpose of any business and profession carried on by him मतलब who SSC the profit which the chargeable under income tax तो सर यह साधारण सी definition है इस definition को अगर हमने पूरा अच्छे से पढ़ लिया देखो 23 भी आगया इस definition के अंदर section 23 पढ़ लिया section 24 पढ़ लिया section 27 पढ़ लिया हमारा chapter लगबग over हो जाता है कहने को 22 से 27 है लेकिन दो ही section main है पहले यहां तक आपको clear है तो what is the text charge बच्चे पूछ रहेंगे सर्ड क्या text charge लगता है rate क्या है देखो rate वही slab rate लगता है basic इसमें कोई special rate नहीं है चलिए सर अब हम सबसे पहले क्या cover करें सबसे पहले हम cover करते है honor honor कौन होता है अभी मैंने थोड़ा definition दिया honor देख लेते हैं तो honor कहां पर गीवन है पहले पढ़ेंगे हम deemed honor sir deemed honor क्या है और honor कौन सा होगा deemed honor section 27 ये बताता है कि कौन हमारा deemed honor का part माना जाएगा point number one पहले मैं case समझाऊँगा फिर पढ़ लूँगा ताकि आपको easily समझ में आ जाए पहले मैं पढ़ूँगा नहीं पहले मैं समझा दूँगा फिर देखिए example देखते जाएगा ये important रहेगा इसी से आपको ये theory याद रहेगा मान लीजिए Mr. X है और Mrs. X है Mr. X और Mrs. X दोनो husband wife husband wife husband के नाम पे एक घर है husband के नाम पे घर है husband ने क्या करा ये घर नाम कर दिया अपने wife के अपने wife के नाम पे कर दिया क्यों कर दिया ताकि text इसके wife के नाम पे shift हो जाए और जिससे text बचाया जा सके और यहाँ पे without consideration है without consideration sir without consideration का मतलब क्या है without consideration का मतलब सर जहां पे उससे कोई पैसे नहीं लिये गये without consideration कोई पैसा नहीं लिया गया तो ऐसे situation में हाला की honor की बात करें तो honor ये है इस घर की एना honor कौन है ये लेखिन यहां पे government tax किससे वसूलेगा इसे मान लिया जाएगा deemed honor पहला point समझ में आया कि अगर कोई वक्ती अपनी wife को सिर्फ wife के लिए है ये अगर अपनी wife को कोई घर transfer कर देता है transfer करने के बाद ऐसे situation में अगर वहाँ पे consideration का मतलब पैसे का लेंदेन ना हो अब पैसे का लेंदेन ना हो तो इंसान तो चला के उसने बोला जी 5000 दे दिये थे नई educate consideration होना चाहिए यानि अगर 50 लाख market कीमत है तो इसकी wife को इसको 50 लाख देने होंगे सर कुछ बच्चे पूचते हैं हो सकता है सर Mr. X इसको 50 लाख देगा और ये इसको 50 लाख देगी दिखा देगी transaction 50 लाख का हो गया तब क्या होगा तो सर इसने घर इसको बेच दिया और इसने खरीदा मान लो 1 लाख का है या मान लो 10 लाख का खरीदा है और बेचा कितने का है सर 50 लाख का बीच में 40 लाख कमा लिया that is a capital gain 40 लाख पर सीधा 20% इसको tax देना पड़ेगा जो की 8 लाख रुपए होगा तो government tax से बचने नहीं देना चाहता बोला गया कि भाईया पैसा पूरा होना चाहिए यहां पे लें देन के तुलना में ठीक है ना तो अगर wife नहीं अपने अगर बोल मान लो कि Mr. X नहीं इसको क्या करा, simple सा है point के payment दे दिया और एक second ठीक है थोड़ा सा अब ध्यान दीजिए मैं क्या बता रहा था आपको के X ने अपनी wife के नाम पे क्या करा, घर को transfer कर दिया और उसमें consideration नहीं लिया तो घर किसका माना जाएगा, उसके husband का ही माना जाएगा, अगर consideration ले लिया तो घर माना जाएगा, किसका इसकी wife का ही माना जाएगा लेकिन उस case के अंदर capital gain arise हो जाएगा, जो कि हमारा इस chapter से related नहीं है, मैंने बता दिया ऐसा होगा अब बात करते हैं Mr. X Mr. X है और Mrs. X है और ये दोनों जो है husband wife है, वो विस सी बात है और मैंने Mrs. X बोल तो दिया ये दोनों husband wife है लेकिन इन दोनों के बीच में नहीं बन रही बहुत दिनों से लडाई जगडा चल रहा है तो इसका एक ही result होगा क्या होना चाहिए जब लडाई जगडा चल रहा है बहुत दिने से इन दोनों के बीच में बनी नहीं रहा डाइवोस होगा अब डाइवोस के केस में अब इंडियन लॉग क्या कहता है सर जब कभी भी डाइवोस होगा तो एक्स को भी अपनी प्रोपर्टी में से कुछ हिस्सा इसको देना पड़ सकता है न तो दे दिया तो इसने क्या करा एक घर इसको दे दिया कोई consideration नहीं लिया अब इसके पास जो घर है उस घर से rent आ रहा है मान लो के 5 लाक रुपे तो बताओ अब इस केस में rental income किसकी माने जाएगी Mrs. X की या Mr. X की ऐसे situation में Mrs. X की rental income माने जाएगी यानि जहाँ डाइवोस leave apart डाइवोस का केस है वहाँ consideration नहीं घर दे दिया उसी का होगिया वही rental income और जहाँ डाइवोस नहीं है वहाँ पे तुझे ही deemed honor बना के तुझे ही tax है क्योंकि इस property के वह पर पूरा अधिकार किसका हो गया Mrs. X का लेकिन इस वाले property पर Mrs. X का अधिकार है यहीं Mr. X ने स्रिफ और स्रिफ text बचाने के लिए किया है थर्ड example देखिए मान लेते Mr. X और Mrs. तो नहीं कह सकते Miss X भी नहीं बोल सकते Miss Y बोल देते अभी शादी हुई नहीं है तैयारी चल रही है ठीक है ना अभी शादी हुई नहीं और तैयारी चल रही है यहाँ पे और यहाँ पे Mr. X ने क्या करा एक flat अभी बस मान लो engagement बोल लो मंगी नहीं बोल लो जो मर्जी बोलो मंगेतर बोलो जो मर्जी अभी शादी नहीं हुई है इसने क्या करा खुशी-खुशी में आके एक अपना flat इसके नाम पे कर दिया ठीक है एक flat इसके नाम पे कर दिया without educate consideration अब इस flat से शादी हो जाएगी एक महने दो महने जो भी date रखा गया होगा अब इसने क्या करा सर इससे income rental income पाँच लाक रुपए अब बताओ ये income मिस वाई की मानी जाएगी या मिस्टर एक्स की ये यहाँ पे देखो रिस्क है लौ कहता है जहाँ पे रिस्क हो तो वो income उसकी यानि कोई भरोसा नहीं है मिस वाई फ्लैट लेटे ही बदल गई तो अब नहीं करना भाई शादी तो यहाँ पे रिस्क है यहाँ पे नहीं बदला जा सकता यहाँ पे तो बदली गए है और यहाँ पे बदलने के संभावना है तो रिस्क के जादा है तो ऐसे situation में law कहता है यहाँ तुम्हारा रिस्क है तुमसे tax क्या लेंगे हम उससे ही tax जो है इसके उपर ले लेंगे तो यहाँ पे है कि घर spouse अपनी पतनी को या पतनी अपने husband को दे देता है तो उसमें क्या-क्या condition हो सकने तो यहाँ deemed owner एक पर पढ़ लेते हैं फटा-फट से क्या कहता है कहता है transfer of spouse transfer to spouse section 27 कहता है if an individual transfer any house property to his or her spouse otherwise than for the educate consideration मतलब consideration के अगर अलाबा किया गया the transfer that case deemed to be owner आपको मान लिया जाएगा deemed owner of the property so transferred आप देखें यहाँ पर दो बाते जो transfer करता है इसको हम बोलते है transferer और जो transfer receive करता है इसे बोलते है transferee इस सब्द का इस्तमाल करूँगा मैं कई बार तो आपको ध्यान लगना है ठीक है this would however not cover यह section हमारा काम करना बंद कर देगा in case where properties transfer to spouse in connection with agreement leave apart यहाँ पर थोड़ा divorce को थोड़ा modern word दे दिया गया agreement leave apart अगर divorce का case हुआ तो भाया यह section नहीं दोनों अलग-अलग ही text देंगे clear है यहाँ तक तो पहला point हुआ cover हमारा deemed owner का sir और क्या case हो सकता है हमारा deemed owner के case में मान लेते हैं Mr. X है Mr. X है अब wife को transfer करना नहीं है law ने इसे थोड़ा सा बंद कर दिया कि भाई नहीं कर सकते हो Mr. X के पास एक घर है और Mr. X ने इस घर को क्या करा अपने son के नाम पे transfer कर दिया son वो भी minor वो भी minor son जिसको कुछ भी चीज नहीं आता minor कौन होता है sir minor जो 18 से नीचे है उसको हम बोलते है minor son minor son के नाम पे transfer कर दिया तो minor son आप जानते हैं 18 साल से कम है तो पूरा control इसके पापा का ही होगा अब minor son हो सकता है या minor child मैं बोल दूँ मैं son गलत word यूज कर रहा हूँ यहाँ child बोल देता हूँ minor child sir child की बात करें तो दो child हो जाते है कौन-कौन हो जाता है या तो हो सकता है son या फिर daughter दोनों बाते condition है तो minor आपने करा son के नाम पे कर दिया transfer इसने और यह घर इसके नाम पे transfer कर दिया income tax authority आता है Mr. X घर के उपर आप text तो Mr. X बोलता है मैं तो honor हुई नहीं मेरा बच्चा honor है आप उससे tax ले लो और house का income जो है मान लेतने है 2,00,000 रुपे तो इसका बच्चा भी वैसे tax नहीं दे पाएगा ऐसे situation में तो ऐसे situation में 27 आया 27 ने बोला भाईया आप डीम डॉनर माने जाओगे आपको ही इसके उपर tax देना होगा सेम अगर इसने क्या करा ये घर transfer करा होता daughter के नाम पे तब भी डीम डॉनर यही होता और इसको tax देना होता लेकिन daughter के case में condition लग जाता है वैसे कहा जाता है देखो law के अंदर पता है क्या कहा जाता है legal, illegal income tax वाले बोलते है भाईया tax दो तुम कुछ भी काम करो सब legal है सिर्फ tax दे दो तुम ठेक है अब daughter या तो हो सकती है minor married daughter हो सकती है या unmarried वैसे तो कहते है जो minor child है उसका married हो ही नहीं सकता लेकिन law में लिखा हुआ है यहाँ पर या हो सकती unmarried या हो सकती है married तो अगर unmarried होगा तो taxable पता है किसके hand में जाएगा sir taxable जाएगा mister जैसे ही married होगा तो इस घर के उपर अधिकार इसका नहीं रहेगा उसके ससुराल वालों का हो जाएगा ससुराल वाले होगा कोई कौन सा वहां ससुराल ही होगा ठीक है उसका अधिकार आ जाएगा ऐसे situation में इसके उपर tax किसे देना पड़ेगा इस case में missis या miss missis हो जाएगी वे तो जो भी है इसकी daughter को tax देना पड़ेगा या उसके घर के तरफ जो भी है उसको tax देना होगा तो child को देने के नाम पे देखो क्या बोला गया minor major को दोगे तो भईया आपके हाँ से निकल गया major तो बेच-बूच के निकल लेगा आप कुछ नहीं कर पाऊगे जहातर यह होता है भईया अपने नाम पे दिया father ने क्या करा बेटे को दिया भईया बढ़ा हो गया पता चला बेटे ने सारा property बेच दिया जूए में हार गया इधर हो गया उधर हो गया सब कुछ कर लेता हो लेकिन minor को तो डरा के रखा जा सकता तो provision में क्या है minor अगर major को दे दिया तो भईया वही tax भरेगा इसमें include नहीं होगा टेक्स को देना चाहिए daughter को कौन से case में married में तो मैंने बोला daughter ही देगी इसका pen card नहीं बना इसका पती का तो बनाओगा pen card वो भरेगा इसके बिहाफ पे ठेक है ना हाँ तो उसका document नहीं बनाओगा देना इसी को चाहिए true लेकिन कई बार क्या होता है जब कभी कोई minor child की income होता है तो उसमें वो tax नहीं दे सकता तो उसके बिहाफ पे उसके guardian को देना पड़ता है रूल यह कहता है आप देख तो इतने सारे add है आप बच्चा इतना छोटा आपने diaper wiper का add दिखा होगा उसको पचास सो लाकों रुपे कमा लेता है वो diaper के add में आके अब वो tax भरने जाएगा उसे तो पता भी नहीं है तो उस situation में उसके guardian जो है वो tax देंगे है ठीक है न चलिए सर पढ़ लेते हैं क्या कहता है इस provision के regarding मैंने लिख भी दिया और यह आपकी किताब में लिखा हुआ भी है अगेन इसके उपर अलग से separately question आ जाता है कि section 22 define करें otherwise the educate consideration अगर educate consideration नहीं लिया तो the transfer of in case deemed to be honor the house property transferred जिसने transferred किया है उसके नाम पे माना जाएगा this would however not cover if the property transfer the minor married daughter अगर son हुआ minor और वो उसका साधी हो चुका है तो वो तो covered होगा भी है क्योंकि उसका guardian उसका father ही बनने बाला है दुबारा समझ रहो ना तो minor married daughter को specially covered किया गया कि इसको हम नहीं मानेगे यहां तक बास समझ में आई आई आपको पहला case क्या था सर घर अगर आपने दे दिया किसको अपनी wife को तो किसके हाथ में taxable होगा दूसरा case था अगर आपने घर दे दिया अपने बच्चे को तो किसमे taxable होगा अगले case पर देखते हैं Mr. X त्यान से देखिएगा Mr. X है इसके चार बच्चे A, B, C और D चार बच्चे हैं और Mr. X के पास पांच घर है समस्या समस्या है यहाँ पर इसके पास पांच घर है Mr. X की जो एज है 96 एर यानि सूपर सीनियर सिटिजन तो सर इसकी एज है 96 एर सूपर सीनियर सिटिजन और Mr. X को ऐसा लग रहा है कि यार मेरे घर है अगर मैं चला गया पांच घर है तो यह चारों आपस में लड़ लड़ के कहीं चार के जगा तीन ना हो जाए तो इससे बहता है कि हम अभी से ही क्या करें विल बना दे विल मतलब वसीहत अभी से ही तयार कर दे तो जब वसीहत तयार करने गया था तो इन सब के मन में चल रहा होगा मुझे दो मिलेंगे तो मुझे दो मिलेंगे तो मुझे दो मिलेंगे होता ऐसा अब इसके मन में जो चल रहा था वो इसने कहा कि भाईया अपने बड़े बेटे को बुलाए अ बोला तुझे मिल गया नंबर वन हाउस बी तुझे मिल गया नंबर टू हाउस सी तुझे मिल गया नंबर थ्री हाउस डी सोच रहा अब तो दोनों मेरे इसको बोला तुझे मिला नंबर चार चारों ने मिलके पूछा कि पिता जी पांचवा घर क्या है बोला कि भाईया इतने सारे मैंने काम किये हैं सुक सांती के लिए इसे टेंपल बना दो यानि इसे मंदिर में कनवर्ट कर दिया जाए यह मैं charity में दे देता ओ अब यह हो गया मंदिर सर पहले घर से जो rental income अब आएगा वो ए भरेगा दूसरे घर से जो rental income आएगा वो और तीसरे घर से और चौत्छे घर से ड़ी यह अलग-अलग हो गया भाईया दिक्कत यह आगया कि यह पाचवा घर नहीं किया जा सकता, उसको बोलते इंपेरिटिवल स्टेट या इंपेरिटिवल एस इसिट्स, जिसका बटवारा नहीं हो सकता, तो सर इस घर का केर टेकर होगा, कोई ना कोई, बोलेगा, भाया, जो ज़्धा इसमें से मंदिर बना दिया जाएगा, नॉर्मली इसने क्या करा, आपने बड़े बेटे को बोला, भाया, इस मंदिर का सारा देखरेक किसे करना है, तुझे करना है, अब इस मंदिर से न, ये जो घर है, एक तरीके से घर है, चत भी है, सारी चीज़े, कंडिशन फुल्फिल कर रहा है, यहां से रेंट आ सकता है, सर मंदिर में कौन रेंट देगा, कई बार आपने देखा है, मंदिर यूज करते हैं, चाहे कुछ छोटे से फंक्शन के लिए हो, कोड पार्टी के लिए हो, तो वहा मैं भी क्यों दूँ, मैं भी मालिक नहीं हूँ, और law के हिसाब से यह सभी मालिक नहीं है, तो income tax department देखेगा, भाईया, इसका देख रेक कौन कर रहा है, पाया गया कि income tax में देख रेक कौन कर रहा है, ए, care taker कौन है, ए, तो इसके income paid tax किसको देना पड़ेगा, ए को देना खर्चा होगा, सारा चीज़ उसे करना है, government के पास कुछ भी नहीं जाता, temple जो भी होता है, जो जितने भी मंदिर के अंदर, जितने भी दान वगरा होते हैं, उस सभी का income पे calculate होके, tax जाता है उसके उपर, सब के उपर, तो यहाँ पर जो भी है, उसके उपर tax देना होगा, अभी देखा होगा, हाल फिलाल में बहुत जादा contribution चल रहा है, यहाँ से इतनी सारी funding आ रही है, इसके उपर tax दो, इसका हिसाब दो, यहाँ से कहां कहां से पैसे आ रहे हैं, तो वो चीज़ है कि टेक्स देना होगा, तो कहानी moral क्या है, कि आपको कहानी तीसरा case समझ में आ कहता है, holder of imperative state, जो बट नहीं पाया था, जो चौथा पांचवा मकान था उसकी बात कर रहा है, कहता है, the holder of imperative state shall be deemed to be individual owner of all properties, या फिर आपका comprise करेगा in the state, the imperative state as would itself suggested is property which not legally divisual, मतलब यहाँ पर सिर्फ बताया गया, सर इस definition करेगा, imperative state सर वही होता है, जिसको divide नहीं किया जा सकता, यहाँ पर deemed owner उसको मान लिया जाएगा, जो suggest होगा, जो income tax को लगेगा, appropriate है, उसको मान लिया जाएगा, मैंने simple सा example में बता दिया, जो उसका caretaker होगा, वही क्या माना जाएगा, उसका honor, हम जो भी पढ़ रह वाइफ के नाम पे taxable किसके हो गया, husband दूसरा घर दे दिया, बच्चे के नाम पे taxable किसके हो गया, father तीसरा घर दे दिया, मंदिर के नाम पे taxable किसका हो गया, caretaker के उपर, समझ में आ रही है बात आपको, चलिए सर, अगले section पे चलते है, एक हो तक corporate society, Sir, corporate society, या फिर कुछ और भी होते हैं, जो की एक तरीके से, मैं छोटा सा example लेता हूँ, समझना, apartment वगेरा जो बनते हैं, या society होता है, ये बनता कैसे है, इसका देखो, थोड़ा सा जो इसका, मान लो, इस तरीके से करते करते, जो number of person है ना, इतने सारे हो जाते हैं, कि इनके पास थोड़ी से पैसे होते हैं, मान लेते हैं, कि 50 वेक्ती हो गए, ऐसे करते करते हैं, 50 वेक्ती हो गए, और हर किसी वेक्ती के पास, एक एक करोड रुपए है, और उनके पास एक एक करोड के हिसाब से 50 करोड रुपए है, और ये सारे आपस में एक ही जगह काम भी करते हैं, और बहुत दिनों से जानते हैं, तो जब कभी कोई कोई जान रहा हुता है आपस में एक दूसरे को, तो वो चाहता है कि हम सब एक ही जगए रहें, ऐसा नहीं कि हम अलगा-लग रहे हैं, हम क्या करें? एक ही जगह है तो एक आपका सोसाइटी के तरीके से बनाया जाता है, जिसको हम बोलते हैं सोसाइटी, ज सर ये सोसाइटी तो ये क्या करता है ये गॉर्मेंट के पास अप्लिकेशन देता है और गॉर्मेंट को बोलता है सर हमें जमीन प्रवाइड किया जाए और फिरी में नहीं मांग रहे हम जमीन का पैसा दे गए क्योंकि एक साथ इनको अगर पचास बनते हैं तो कम से कम मानलो गज का जमीन चाहिए तो 5000 गज का इतनी जल्दी मिलने वाला तो है नहीं लेकिन गवर्मेंट के पास जमीन पड़ा होता है माँ लो 5000 बोला हम आप से पैसे नहीं मांग रहे हम 50 लोग है और हम 50 लोगों के पास पैसा है हम अपना जमीन दे दीजिये जमीन का पैसा ले और हर किसी के नाम पे घर हम कर लेगे तो गौर्मेंट एक इसको खाली प्लॉट अलोट कर दिया जाता है अब इसको नहीं करेगा पचास लोगों के लिए है तो ना तो इसके नाम पे अलोट होगा एक नाम पे ना बी के नाम पे ना सी के नाम पे बोला कि भाई आप एक बात नाम रख लिया, उसने,整 Comence供 नाम है, तो इसने बोला सर मैं इसका जनता अपार्टमेंट नाम रखना चाहता हूं, तो गौवर्मेशन ने जो पेपर कराा ना, वह किसके नाम पे किया जनता अपार्टमेंट के नाम पे उस जमीन का पेपर बना के दिया होगा या फिर A और B के नाम पे तो होगा नहीं वो पेपर तो जनता अब इन्होंने क्या करा इन्होंने पैसे लगाए और यहां पे इतने बिल्डिंग बनाए जिसके अंदर के 50 मकान हो सके 50 कमरे ब अब हर किसी के अनदर एक एक फ्लोर हर किसी के हिस्से में आ जाएगा और यह निकाला जाता है normally नि thought कोई बोलेगा झाया मैं तो नीचे के लूगा मैं तो उपर के लूगा तो जिसके हिस्से में जू है सुक सांथी से वो अपने घर में चला जाए अब सार जब इसको घर मिलता है ना तो घर का इसका प्रोपर्टी का पेपर नहीं मिलता घर मिलता है तो एक यहां का American मिल जाता है kinda अब ऐसे सिच्वेशन में मान लेते हैं Mr. A को यह मिल गया token number one वाला घर तो क्या Mr. A इस घर का मालिक है क्या जवाब नहीं है honor तो है नहीं है honor तो कौन है इस सारी property का जन्ता society है पूरे property का तो यह तो honor नहीं है अब यहां से जो rent आएगा उस rent पे context देगा अगर government बोलता है कि भाईया ए तू दे तो ए तो मुकर जाएगा बोलेगा मैं honor ही नहीं हो तुमारी तीन condition है वो ही fulfill नहीं हो रही इसके अंदर law के इस आप से तो government section 22 के में बोलता है कि भाईया यह भी हम point डाल रहे हैं अब कि अगर ऐसा कोई corporate society हुआ और उसके अंदर आप उसके honor नहीं हो उसके सिर्फ क्या हो एक member हो तो हम माने लेंगे आप deemed honor हो और उसके उपर भी आपको ही tax देना पड़ेगा तो यहाँ पर क्या concept आगे हमारा deemed honor का सर देखे फटा-फट से क्या कहता है corporate society के बारे में member of corporate society आपको roughly याद रखना है हाँ exam में जब question लिखें तो जैसे जैसे मैं example लिख रहा हूँ आप लिखोगे तो अपने language में example बना सकते हैं Mr. X have five houses या इस तरीके से लिख के आजाओगे तो better है बाकी किताब के अंदर आपके छोटे छोटे example मिल जाएंगे और 10 year के अंदर भी मैंने कोसिस किया है कि एक एक example उसके अंदर डाल दूँ मैं नोटस के अंदर चलिए सर कहता है member of corporate society cooperative society section आपका 27 है a member of corporate society company other associate person whom building part therefore allotted या leased है under the house building घर बनाया गया उसके अंदर उसको lease कर लिया गया scheme of society company association shall be deemed to be member of the building apart allotted although the corporate society company associated with the honor of the building वो उसका honor नहीं होता फिर भी उसे honor मान लिया जाता अब suppose करो जितने भी DDA के flat मिलते हैं कोई उसका honor नहीं होता honor government ही रहता वो lease पे दिया जाता है कितने साल के lease पे दिया जाता है तो 99 साल का मतलब तो समझ लेते हैं कि हमारा ही है बाद में renew भी कर देता है तो वो क्या होता है सारा का सारा lease पे होता है जितने भी DDA flats वगरा होते तो ये था हमारा corporate society क्या-क्या पढ़ लिया सर पहला point हमने देखा कि अगर आप अपनी house property की income transfer कर दो अपनी wife में तो कौन देगा दूसरा देखा बच्चे पे कौन देगा तीसरा देखा घर जो की थोड़ा जगड़े वाला imperative बन गया चौत्था देखा आप घर के मालिक नहीं हो क्या corporate society तब क्या होगा एक और case देखते हम चलिए सथ अब घर ना honor का मतलब क्या है honor होता है एक मकान जो होता है एक होता है freehold और एक होता है power of attorney power of attorney जब घर खरीते हैं तो दो तरीके का घर होता है जिसे बोलते हैं कच्ची कलोनी और पक्की कलोनी तो कच्ची कलोनी में सरकार ने आपके नाम पे जमीन नहीं गिया है वो जब मर्जी चाहे आपके जमीन को चीन सकता है इसलिए आप अकसर देखोगे कच्ची कलोनी का rate क्या होगा कम होगा ठेक है पक्की कलोनी कौन सा है जो कि घर आपके नाम पे हो चुका है सरकार आपसे वो घर नहीं चीन सकता अगर सरकार ने वो घर चीना भी तो उसको market rate आपको देना पड़ेगा तो एक होता है जिसको पक्की कलोनी बोलते रहे जिसका बो मेल का अलग-अलग है मुझे exit rate याद नहीं है तो इस हिसाब से देना पड़ता है उसको तो यह property आपके नाम पे हो जाता है तो इसकी बात दूसरा होता है कि जो घर होता है न हम बेचते नहीं है नॉर्मली अगर देखा जाए तो government न डीडिये के जितने भी flat है आपको रहने के लिए दिया गया लेकिन आपको पता है वो बेच दिया जाता है पता है आपको कि डीडिये के flats भी क्या होते है भिक जाते है जो आपको मिला था allotment में वो भी आप क्या करते हो नॉर्मली तो आ power of attorney अपने power सारे अपने transfer कर दिये तो जैसे ही सारा power मैं अभी एक घर के अंदर रह रहा हूं एक paper मैं लिख दू के इस घर पे मेरा कोई अधिकार नहीं है और सारा power मैं जब तक है मैं अपना सारा power किसके नाम पे कर रहा हूं दूसरे person के नाम पे अगर यह लिख के चले जा जिसके नाम पे power of attorney है ऐसे situation में कई बार आप situation देखोगे तो यह आपने देखा भी होगा सुना भी होगा डेली के अंदर maximum घर बेचना खरीदना allowed नहीं होता और बहुत जगों पर allowed नहीं करते तो लोग भाग फिर भी घर खरीदते और बेचते हैं by power of attorney के तो मालिक आप नह honor नहीं हो सिर्फ आपके पास क्या है rights है honor होना और rights होना दोनों अलग अलग बात है ठीक है तो सर power of attorney में अगर आपके नाम पे power of attorney किया गया है किसी घर का तो अगर income tax department आपके पास आता है बोलता भाईया टेक्स लाओ बोलो कि मेरे पास तो power of attorney हम क्यों देक्स हम तो मालिक नहीं है तो section 27 government आपको समझा देगा कि भाईया deemed honor आपको मान लिया जाएगा और इसके according आपको ही tax देना होगा किसका real honor है उससे कोई लेना देना नहीं है तो सर power of attorney के छोटी से points given है देखिए क्या कहता है person in position to property मतलब इस position में के property पे उसका कब जाओ जाएगा जैसे a person who allowed to take retain position of any building apart their performance और उसके उपर performance कर सकता है of contract कोई contract उसने कर लिया है the nature of section 53A of the transfer of property act property act के अंदर ये प्रावधान given है कि आप किसी को भी property transfer कर सकते हो property power of attorney के थूँ to be deemed honor of the house property this would cover case possession of the property handed over to the buyer जिसको भी दे दिया sale consideration has been paid promise to be paid चाहे paid करा हो चाहे promise to be paid किया हो buyer ने sale deemed not to be executed चाहे sale आपका नहीं हो पाया है बायर के थूँ although the certain order document power of attorney agreements shall be have been executed power of attorney कर दिया है आपने उसके नाम पे the buyer shall be deemed honor जो बायर है उसे deemed honor मान लिया जाएगा और उसी के हिसाब से आपको पहला point क्या था sir घर wife के नाम पे टेक्स कौन देगा husband दूसरा घर बच्चे के नाम पे टेक्स कौन देगा father देगा तीसरा घर बट नहीं पाया टेक्स कौन देगा care taker चौथा हमारा corporate society अगर आपके member हो तो टेक्स कौन देगा जो उसका member है ना कि आप honor नहीं डूढ़ने जाओ गई यह क्या है हमारा अगर आपके नाम पे power of attorney है तब भी आपको टेक्स देना पड़ेगा एक होता है lease, lease सुना है आपने word lease word सुना है आपने, sir क्या होता है lease agreement, जैसे मैं बात करूँ तो जितने भी dda flat होते हैं यह सारे lease पे होते है जैसे मैंने बोला 99 साल का lease या rent agreement आपने सुना होगा, kind of this, इनका हर साल बहुत nominal amount सरकार लेती है यह सरकार lease पे दे देती है, या कोई भी lease पे दे सकता है, अभी भी मैं बता ओँ तो डेली के अंदर जो महंगा area माना जाता है ना, जहां business जादा होता होता है, वो चानी चौक माना जाता है जो बहुत पुराना है चानी चौक या फिर सीपी माना जाता है जो कि बहुत पुराना है पुराने दिल्ली में जितने भी प्लेसिस हैं बिसनस के परपस के लिए होलसेल मार्केट के लिए वो हब है बहुत पुराना है तो जो बहुत पुराने टाइम पे कोई रहा होगा जिस पैसे 20 पैसे उसका किराया रहा होगा क्योंकि at the time of given उसने agreement कर लिया होगा क्योंकि अगर उसने 50 साल पहले agreement किया या 100 साल पहले agreement किया तो उस टाइम पे तो 10 पैसे बहुत बड़ी value थी उसने बोल दिया चल भाई तेरे को lease दे जितने law कहता है कि अगर आपने 12 साल से जादा पे आपने कोई भी घर किराये पे लिया है तो उसका legal honor आप ही माने जाओगे आपके नाम पे document नहीं है कोई बात नहीं है आप ही honor माने जाओगे और इसके उपर जो भी rental income होगा उस पे आपको ही टेक्स देना पड़ेगा ना कि जो इसका honor है उसको देना पड़ेगा क्योंकि जायतार हम 99 साल की lease पे लेते हैं तो हम rent पे चढ़ा देते हैं उस चीज़ को और rental income हम अपने पास रख लेते हैं तो सब लेटिंग का concept नहीं लगेगा income tax law कहता है जिसके नाम पे ये lease पे है उसी अगर वो rent receive कर रहा है तो context देगा जो की यहां पे दो word होता है एक होता है lessy एक होता है lesser जो lease पे दे रहा है वो होता है lesser और जो lease पे ले रहा है उसे बोलते है lessy तो इस situation के अंदर अगर 12 साल से उपर पे किसी को भी आप lease पे property दोगे तो जिसके जिसने lease पे property लिया है यानि lessy वो owner मान लिया जाएगा rental income के लिए अगर वो further rent पे देता है तो उसको उसके उपर text देना पड़ेगा ठीक है सर देखे क्या कहता है छोटा सा section है person having the right of property for the period not less than 12 year 12 साल से कम का नहीं है 12 साल से जादा या 12 साल का है तो उस situation में कौन देगा आपका जैसे मान लेता है for example भी ले लेता हूँ मैं Mr. X इसने अपना property Mr. Y को दे दिया Mr. Y को दे दिया और sir ये दे दिया उसने 70 साल के lease पे 70 येर के lease पे दे दिया किसको दे दिया sir X ने दे दिया Y को 70 येर के lease पे दे दिया अब Y इसका मालिक माना जाएगा Y ने further क्या करा Z को दे दिया ये अब जो rental income आएगा Y के पास इसके उपर tax house property के अंडर कौन भरेगा Y को भरना पड़ेगा क्योंकि उसने lease पे ले लिया lease का एक lump sum amount होता है वो ले लेते हैं जाए तक तो हमारे कितने point है सर ये पहला wife के नाम पे दूसरा बच्चे के नाम पे तीसरा आपका imperative state चौथा corporate society और cooperative society पांच वा क्या था हमारा power of attorney और छटा क्या है हमारा lease ये 6 point आते हैं हमारे section 27 में जो कि कई बार पूछ लिया जाता है कि explain deemed ownership as per section 27 तो आपको ये 6 के 6 point with example के साथ explain करना पड़ेगा तो इस chapter के अंदर 22 से 27 section है जिसमें से 2 section खतम हो चुके हैं जो कि theoretical section थे अब हम करेंगे पहले section number 20 जो कि अब practical इस subject का जो भी practical portion है वो सारा start हो जाएगा यहां तक किसी को दिक्कत है तो बताईए करते हैं अभी भी देखो जैसे कि आप जहां पे रह रह रहे हो शकुरपुर 99 year के lease पे है यह भी आपके नाम पे यह मकान नहीं है जिसका भी है वो property नहीं है वो lease पे ही है वो 99 year के बाद उसे renew करता है नहीं करता हो उनकी मर्ज़ी है खाली करो हाँ वो अमाउंट उसके हिसाफ सोगा अभी current के हिसाफ से हम उससे खाली नहीं करवा सकते वो बहुत हाँ जो बीच वो डिपेंड बायर और सेलर लैसी और लैसर के उपर जो एग्रिमेंट वही तो फाइदा होता है ना जो जितना भी रहे तो उसके हिसाफ से जो अमाउंट डिसाइड हो जाता है उसके according वो बायर सेलर पे आप कई बार जाओगे ना जो बड़े बड़े जो होते है ना वहाँ पर लिखा होता है या तो लिखा होता है property for rent या लिक्षाओ था property for lease लिक्षाओ होता है जातरा हम लोग लंबय समय के लिए नहीं बनाते हैं पहले बना लिया करते थे 25-30, 30 साल के लिए अब 11 महिने के लिए बनाते हैं यरा महिने के बाद धीर उसे renew करते जाते हैं ताकि उसका कबजा उसके उपर ना आ जाए सर अगर अगर केर टेकर इंपर हाँ अगर एक कहना है के सर जो केर टेकर वारा एक्जामपर लिया अगर वो लेना नहीं चाहता है अगर को लिया जो भी जिम्मेदारी ले उनके बच्चे ना ले कोई बाहर वाला ले ले कोई ना कोई तो लेगा वो टेक्स देगा उसके उपर उसका केर टेप कर सिंपल बताइए यहां तक तेयोरी में किसी को डाउट और ट्रनी क्या होता है और ट्रनी होता है राइट्स अधिकार देना किसी को कोई दिक्कत झाला ना ले कोई पाला लेक्स दिक्ट